नमश्का राजनामा टीवी पर आपका स्वागत में मैं प्रिया आपके साथ केंद्री वित मंत्री निर्मला सिता रमन ने अमेरिका के वाशिंग्टन डिसी में इस सित अमेरिकन तिंग टैंक पिटरसन इंस्टिटूट अफ इंटरनेशनल एकोनॉमिक्स में देश की नकारत्मक पश्चीमी धार्णा का जवाब दिया दरसल वित मंत्री यहां भारती अर्थवेवस्ता के लचिलेपन और विकास पर चर्चा कर रही थी भारत में निवेश या पूंजी प्रवाहों को प्रभावित करने वाली धार्णाओं पर पी आई आई के अध्यक्ष एडम एस पॉसेन को जवाब देते वे मित मंत्री ने कहा भारत में जो हो रहा है उस पर एक नज़र डालिये ना कि उन लोगों द्वारा बनाई जा रही धार्णाओं को सुने जो जमीन पर गए तक ही नहीं और रिपोर्ट पेश कर रहे हैं इस दोरान वित मंत्री ने कहा मुझे लगता है कि इसका उत्तर उन निवेशों के पास है जो भारत आ रहे हैं और वे आते रहे हैं और किसी ऐसे व्यक्ति के रूप में जो निवेश प्राप्त करने में रूची रखता है मैं केवल इतना कहूंगी आईए देखे कि भारत मे क्या हो रहा है एडम एस पोसेन ने वित मंत्री से ये भी सवाल किया कि पश्ची में प्रेस में विपक्षी दल के सांसदों के इस्तितिक होने और भारत में मुस्लिम अलप संख्यों के हिंसा का शिकार होने के बारे में बड़े पेमाने पर रिपोर्टिंग हो रही है जिस कोई धारना है या वास्तव में ऐसा है कि उनका जीवन मुश्किल में है या सरकार के समर्थन से मुश्किल बना दिया गया है जैसा कि अधिकांश लेखों में लिखा है मैं पूछना चाती हूँ कि क्या भारत के बारे में ये कहना तब सही होगा जब मुस्लिम आबादी 1947 की तुला में बढ़ रही है वही पाकिस्तान में अलप संख्यों की हलत बत्तर होती जा रही है और उनकी संख्या दिन पर दिन घट रही है पाकिस्तान में अलप संख्यों पर मामुली आरोप लगाये जाते हैं जिसके लिए मोत की सजा जेसी सजा दी जाती है पाकिस्तान के कि भारत में मुसलमान बहतर कर रहे हैं। केंद्री वितमंत्री निर्मला सिता रमन ने कहा कि इश निंदा कानून जादतर मामलों में वेक्तिकत प्रतिशोत को पूरा करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है। पीडितों को तुरंट दोशी माल लिया जाता है वितमंत्री के साथ ही कहा भारत में हर जगह अगर मुसल्मानों को प्रभावित करने के लिए हिंसा हो रही है ये बयान भ्रम है ये कहना कि ये सब भारत सरकार का दोश है तो मैं कहना चाओंगी मुझे बताओ क्या साल 2014 और साथ साबित करने दीजिए इसी के साथ वितमंत्री ने कहा आपके पास हमसे मदद मांगने के हर वेवसाय है ये हर वेवसाय के बारे में बोलने के लिए हर मुद्दे पर आपको रचनात्वक भूमी का निभाने की आवश रकता है वितमंत्री ने विश्व व्यापर संगठ अधिक प्रगतिशिल होने का आग रखिया उन्होंने कहा मैं चाहती हूं कि WTO अधिक प्रगतिशिल हो सभी देशों को अधिक सुने और भी अधिक निश्पक्षो इसमें उन देशों की आवाज को भी जगह देनी होगी जिनके पास कहने के लिए कुछ अलग है और ना सिर्फ सुनना है बलकि ध्यान भी देना है इसी के साथ बने रहे हैं राजनाव टीवी के साथ है निवाद